तो ध्यान से देखो, यहाँ पर तुमसे कहा जा रहा है दस स्टूडेंट्स हैं, ठीक है, total number of students is ten. They compete, ये कंप्लीट नहीं है, कम्पीट होगा, ठीक है, they compete in a swimming race, है ना, in how many ways can they occupy the first three positions, ऐसा। तो मान लेते हैं तुम्हारे पास स्टूडेंट्स कुछ इस प्रकार से हैं, S one, S two and so on so forth up to S ten, ऐसा। तो रैंक वन, रैंक टू और रैंक थ्री किस तरह से दिखाई देगा, देखो तुम्हारे पास, ये मान लेते हैं रैंक वन है, ये रैंक टू है and so on so forth, इस तरह से रैंक थ्री है, ऐसा। तो हो सकता है यहाँ पर तुमको एस टेन दिखाई दे, यहाँ पर एस नाइन दिखाई दे, यहाँ पर एस एट दिखाई दे, ऐसा। तो कित-, कितने तरह के सीक्वेंस बेसिकली पॉसिबल हैं, ऐसा बोला जा रहा है। तो बस इसमें क्या करना है, जैसे ये हो गया रैंक वन, है ना, ये हो गया रैंक टू, ऐसा, ये हो गया रैंक थ्री, ठीक है। तो पहले रैंक वन पे दस में से एक स्टूडेंट चुन लो, ये, फिर दूसरी रैंक के लिए नौ में से एक स्टूडेंट चुन लो, क्योंकि जाहिर सी बात है एक ही स्टूडेंट दो रैंक पर तो नहीं आ सकता ना। उसके बाद रैंक थ्री के लिए एक स्टूडेंट चुन लो, total number of ways would be seven twenty, ऐसा, ठीक है। Seven twenty different number of ways are possible in which the students can occupy the first three positions. इतने नंबर ऑफ वेज तुम्हारा आंसर हो जाएगा, ठीक है बात, ये इतने नंबर ऑफ वेज तुम्हारा आंसर होगा, ठीक है, ओके।